जय हिंद, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज हम स्टैटिक जीके के कुछ ऐसे ब्रह्मास्त्र क्वेश्चन ला रहे हैं जो कि हर एक एग्जाम में कहीं ना कहीं पूछता है। तो इसमें स्पोर्ट के होंगे और आगे जो भी आएगा टॉपिक वाइज टॉपिक लिए हैं। चलते हैं स्पोर्ट टॉपिक देखते हैं। क्रिकेट में कौन कौन सी ट्रॉफियाँ मिलती हैं। इसमें है Ranji trophy, Irani trophy, C K Naidu trophy, Vijay Hazare trophy, Vijay Merchant trophy, Deodhar trophy, Duleep trophy और सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी। ये सब क्रिकेट से संबंधित है। इतने हैं वो क्रिकेट के हैं। अगला है हॉकी के। हॉकी से हो जाएंगे Azlan Shah cup, Aga Khan cup, Dhyanchand cup. Hockey में आते हैं Azlan Shah cup, Aga Khan cup, Dhyanchand cup, Maharaja Ranjit Singh cup और बेगटन कप। ये सब किसके हैं? तो ये है हॉकी के। ये जो है हॉकी के कप हैं। और आगे देखेंगे फुटबॉल के, उससे पहले इसको इरेज कर देते हैं। फुटबॉल के हो गए Santosh trophy, Subroto trophy, Durand cup, Rivers cup, Kalinga cup, Tod memorial cup. ये किसके हैं? फुटबॉल के। बैडमिंटन के Thomas cup, Uber cup, Narang cup, Agarwal cup और दीवान कप। ये है बैडमिंटन के। टेनिस के हैं Davis cup, Rogers cup, mini open cup, Cincinnati open, Australian, French, Wimbledon, US open. ये सब किसके हैं? तो टेनिस के हैं। ठीक है। अब देखेंगे कुछ देशों के नेशनल गेम। जैसे भारत के क्या है? भारत के हॉकी है, भारत का हो गया हॉकी। पाकिस्तान का भी हॉकी ही है। बांग्लादेश का कबड्डी, नेपाल का वॉलीबॉल, श्रीलंका का वॉलीबॉल, भूटान का तीरंदाजी, चीन table tennis, Japan judo, USA baseball, Brazil football, Israel ये भी फुटबॉल, और इंग्लैंड का है क्रिकेट, कनाडा का है हाइस आइस काफी हॉकी, और न्यूजीलैंड का है रग्बी। रूस का शतरंज है, रूस का है शतरंज। इस तरह से एक टॉपिक हुए इसके। आगे नेक्स्ट चलते हैं।
भारत के राज्यों के प्रमुख लोक नृत्य, जैसे झारखंड है तो झारखंड का है छऊ, पाइका, सरहुल और झूमर। झारखंड के है छऊ, पाइका, सरहुल और झूमर। इसके लिए ट्रिक क्या है? इसके लिए ट्रिक ये है कि झाड़ी में जाके मैं छः पैक लगा के लगाया तो उससे क्या हुआ, मेरा सर झूमने लगा। तो झाड़ी से हो गया झारखंड, जाके से झाड़ी में जाके मैं छः पैका मतलब छऊ और पाइका, पाइका मतलब पाइका हो गया, लगाया जिससे मेरा सर झूमने लगा, तो सरहुल और झूमर हो गया। असम का है बिहू, काली गोपाल, ये असम के हैं, असम के है बिहू और काली, असम के हैं बिहू और काली गोपाल, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। तो शाम में बहू जो है काली गोपाल के साथ गई मार्केट, तो कह देंगे शाम में बहू काली गोपाल। इसके लिए मेरा ट्रिक क्या हो गया कि शाम में बहू काली गोपाल के साथ गई, कहीं मार्केट गई होगी, तो असम के हो गए बिहू और काली गोपाल। पंजाब का हो गया भांगड़ा और गिद्धा। तो इसके लिए हमारा ट्रिक क्या है कि जब नौकरी लग जाएगी, जॉब लग जाएगा, तो सबसे पहले क्या होगा, मैं भांग पीकर गद्दे पर सोऊंगा। तो भांग से हो गया भांगड़ा और गद्दा से हो गया गिद्धा और जॉब से हो गया पंजाब। तो पंजाब का हो गया भांगड़ा और गिद्धा। राजस्थान का क्या है? राजस्थान का है तो राजस्थान का है कठपुतली, घूमर, सुई सिनी। तो राजस्थान का करते हैं राजा से। तो राजा का पुतली बना के जो प्रजा थी, राजा जो है अगर घमंडी निकल गया या कुछ ऐसे राजा बेईमान निकल गया, तो उसके लिए प्रजा जो है राजा का पुतली बना के घुमा घुमा के सुई उसको चुभा रहा था। तो राजा से हो गया राजस्थान, पुतली से कठपुतली हो गया और घुमा घुमा के घूमर हो गया और सुई सीनी, सुई सीनी मतलब सुई से उसको डुबा रहा था। अब आते हैं आगे गोवा का। तो गोवा का है मांडी और ढकनी। तो गोवा में जब जाएंगे हम लोग तो मांडी पिएंगे, वो भी ढक्कन खोल के। इसके लिए हमारा ट्रिक है कि गोवा में जाकर मांडी पिएंगे और ढक्कन को खोल के। तो गोवा का हो गया मांडी और ढकनी। अगला चलते हैं नागालैंड। नागालैंड, नागालैंड का है चोंग। तो नाग को देख करके एकदम चौंक जाते हैं हम लोग, नाग को देख करके चौंक जाते हैं, तो नागालैंड का हो गया चोंग नृत्य। हिमाचल, हिमाचल का है छपेली और डंडा नाव। तो हिमालय पे जाने के लिए चप्पल, चप्पल से हो जाएगा छपेली, चप्पल और डंडा लेके चलना है, तो डंडा से हो गया डंडा नाव और चप्पल से हो गया छपेली।
अब आगे है उत्तराखंड। उत्तराखंड का है गढ़वाली। उत्तराखंड का है गढ़वाली। तो अगर घर वाली उत्तर मांगेगी, जब हम अगर घर पे लेट पहुंचते हैं तो घर वाली उत्तर मांगती है, तो घर वाली हो गया गढ़वाली। अरुणाचल प्रदेश का है युद्ध नृत्य और मुखौटा। अरुणाचल प्रदेश का है युद्ध नृत्य और मुखौटा। तो अरुण युद्ध देखने गया, वो भी मुखौटा बदल कर। अरुण गया है युद्ध देखने, वो भी मुखौटा बदल कर। गुजरात है तो गुजरात का है गरबा और डांडिया। गुजरात का है गरबा और डांडिया। तो रात में अगर गरबा से कर लेते हैं घरवा, तो घरवा अगर रात में नहीं आएंगे तो क्या होगा, डंडे से पिटाई होगी। तो डांडिया हो गया और गरबा हो गया घरवा से। छत्तीसगढ़ का गाड़ी हो गया, तो गाड़ी की क्षति हो गई, कहीं जा रहे थे और गाड़ी की क्षति हो गई। अच्छा, उड़ीसा का उड़ीसी होता है, उसी में छिपा हुआ है। और मणिपुर का मणिपुरी। महाराष्ट्र का लावणी है और तमाशा हो। तो महाराष्ट्र में महान काम करने के लिए लव नहीं करना चाहिए। अगर हमको महान काम करना है तो लव वव के चक्कर में नहीं पड़ना है। मेघालय, मेघालय का है बागल, मेघालय का है बागला। तो मेघालय से बागला क्या हुआ, अगर गलती से घायल कर दिया बगले को, मैंने गलती से घायल कर दिया बगुले को, तो घायल कर दिया मतलब मेघालय का हो गया, बगुले से हो गया बागल। कर्नाटक का यक्षगान है, कर्नाटक का यक्षगान है। तो नाटक करना है वो भी गाना गा गा कर, तो कर्नाटक हो गया यक्षगान। उत्तर प्रदेश का, उत्तर प्रदेश का कजरी, रासलीला, झोरा, नौटंकी, चरकुला, ये है उत्तर प्रदेश का। तो कजरी एक लड़की है जो कि रासलीला कर रही है छोरे के साथ और नौटंकी कर रही है चरकुले के साथ। जम्मू कश्मीर का है राउफ। तो जम्मू कश्मीर का रास्ता ही ऐसा है रफ टाइप का, तो रफ से हो जाएगा राउफ। तमिलनाडु का है भारतनाट्यम। तो भारत को नाटक करने के कहा गया तो वो क्या किया, तिलमिला रहा था, तो उसको बोला गया भरत नाटक कर, तिलमिला मत। आंध्रा का है कुचिपुड़ी, कुचिपुड़ी जो कि आंध्रा का देव नृत्य भी है, तो आंध्रा का हो गया कुचिपुड़ी। मध्य प्रदेश का कर्मा है। तो कर्म हमको करते रहना है, चाहे हम बीच में हो, सुबह हो, शाम में हो, दोपहर हमेशा कर्म करें, तो बीच में हो गया मतलब एमपी मध्य प्रदेश बीच से। अगला है केरल। केरल में मोहिनीअट्टम, कृष्ण अट्टम, काली अट्टम और कथकली। तो केरल का है ये तीन अट्टम जहाँ पे आएगा केवल मोहिनीअट्टम, कृष्ण अट्टम, काली अट्टम, ये केरल का है और कथकली साथ में वो है। अब आते हैं प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे। तो प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे, हवाई अड्डे में स्टार्ट करते हैं पहले कि हमारी एयर सेवा स्टार्ट हुई थी सबसे पहले इलाहाबाद से नैनी, जो कि 1911 में। इसका हेडक्वार्टर है दिल्ली और यह उन्नीस सौ तिरपन में राष्ट्रीयकरण इसका हो गया था। छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? तो मुंबई में है। छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा मुंबई में। सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कोलकाता में। इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा दिल्ली में। और अन्ना या मीनाक्कम हवाई अड्डा चेन्नई में। तिरुवनंतपुरम तिरुवनंतपुरम में है। अमृतसर हवाई अड्डा कहाँ है? तो अमृतसर में है। उसी का नाम गुरु रामदास हवाई अड्डा भी है। राजीव गांधी ये है हैदराबाद में। कोच्चि है कोच्चि में। गोपीनाथ बरडोली है गुवाहाटी में। गोवा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? गोवा में। कैंपेगौड़ा कहाँ है? तो बेंगलोर में है। सरदार पटेल हवाई अड्डा कहाँ है? अहमदाबाद में। अमौसी कहें या इसको चौधरी चरण सिंह हवाई अड्डा है लखनऊ में। कालीकट हवाई अड्डा है कालीकट में। त्रिचुरापल्ली हवाई हवाई अड्डा कहाँ है? तिरुचिरापल्ली में। कोयम्बटूर हवाई अड्डा कहाँ है? तो कोयम्बटूर भी है कोयम्बटूर में। अगला है बाबा साहेब अंबेडकर हवाई अड्डा नागपुर में। लाल बहादुर शास्त्री हवाई अड्डा ये है वाराणसी में। जयपुर हवाई अड्डा जयपुर में। और श्रीनगर या शेख आलम हवाई अड्डा कहाँ है? श्रीनगर में। वीर सावरकर हवाई अड्डा है पोर्ट ब्लेयर में। अहिल्याबाई होलकर हवाई अड्डा कहाँ है? इंदौर में। और बगडोरा हवाई अड्डा कहाँ है? सिलीगुड़ी में। अब आगे चलते हैं। अब आगे है भारत के परिवहन। तो सबसे पहले रेलवे लेते हैं। तो रेलवे अट्ठारह सौ तिरपन में डलहौजी द्वारा चलवाया गया, जो कि फर्स्ट रेलवे चली थी मुंबई से थाने के बीच में। और पहली विद्युत ट्रेन चली थी 1925 में मुंबई से हरबर के बीच में। रेलवे बोर्ड का स्थापना हुआ था 1905 में, ठीक है। और रेलवे बोर्ड का जो मुख्यालय है अलग अलग सत्रह जोन, अट्ठारह जोन है टोटल, सत्रह पहले था और एक नया जुड़ गया है, लास्ट बना है, अट्ठारह जोन है। पहला रेलवे जोन बना था दक्षिण रेलवे जोन चेन्नई, और सबसे लास्ट बना है, सबसे लास्ट विशाखापत्तनम में जो बना है वो सबसे लास्ट में अठारहवां जोन। तो उत्तर रेलवे का हेडक्वार्टर है दिल्ली, दक्षिण रेलवे का हेडक्वार्टर है चेन्नई, पूर्वी रेलवे का हेडक्वार्टर है कोलकाता, पश्चिमी रेलवे का हेडक्वार्टर है मुंबई। उसी प्रकार उत्तर और पश्चिम रेलवे का हेडक्वार्टर है जयपुर, और पश्चिम और दक्षिण का हेडक्वार्टर है हुबली, पश्चिम दक्षिण और पूर्वी का हेडक्वार्टर है कलकत्ता, और उत्तर और पूर्वी का हेडक्वार्टर है गोरखपुर।
ये रेलवे के जोन हैं। अच्छा, रेलवे में डिवीज़न कितने हैं? तो रेलवे में डिवीज़न है अड़सठ और जोन है टोटल अट्ठारह। टोटल जोन है अट्ठारह, पहले सत्रह था, एक बढ़ा हुआ है विशाखापट्टनम में अट्ठारह हो गए। रेलवे लाइन तीन प्रकार की होती है, जो कि नैरो गेज जिसकी लंबाई होती है, चौड़ाई होती है point six seven zero two metre, और जो मीटर गेज होता है उसकी चौड़ाई होती है एक मीटर, और जो ब्रॉड मतलब बड़ी गेज होती है वो होता है one point six seven six metre. सबसे लंबी रेलवे लाइन अगर विश्व में कहेंगे सबसे लंबी रेलवे लाइन है तो वो है ट्रांस साइबेरियन, जो कि रूस में है। इसकी टोटल लंबाई है नौ हज़ार दो सौ नवासी किलोमीटर। और भारत में कहें सबसे लंबी रेलवे लाइन कहाँ से कहाँ तक है तो डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी तक है, जिस जो जिस पे कौन सी ट्रेन चलती है तो विवेक एक्सप्रेस चलती है। चार हज़ार दो सौ चौंतीस किलोमीटर टोटल लंबाई है। रेलवे इंजन का जो निर्माण होता है वह होता है चितरंजन में, बनारस में और भोपाल में। सवारी डिब्बा कहाँ कहाँ बनता है तो सवारी डिब्बा एक बनता है आईसीएफ चेन्नई और एक बनता है आईसीएफ कपूरथला। कपूरथला का स्थापना हुआ था उन्नीस सौ छियासी में। तो आईसीएफ, आईसीएफ चेन्नई बनता है सवारी डिब्बा और एक है आरसीएफ कपूरथला जो कि उन्नीस सौ छियासी में इसका स्थापना हुआ था। मेट्रो स्टार्टिंग हुई थी उन्नीस सौ चौरासी से। और सबसे बड़ी रेलवे सुरंग है पीर पंजाल सुरंग, जिसकी लंबाई है दस दशमलव नौ छः किलोमीटर। अब आगे आते हैं भारत के बंदरगाह। इसका हेडक्वार्टर है कोलकाता में। और गुजरात में देखते हैं तो गुजरात में बंदरगाह था कांडला बंदरगाह, जिसका नाम चेंज करके कर दिया गया है पंडित दीनदयाल उपाध्याय बंदरगाह। इसके बाद महाराष्ट्र में है मुंबई बंदरगाह, जो कि भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है। गोवा में है मोरमागांव बंदरगाह। कर्नाटक में है न्यू मंगलोर बंदरगाह। केरल में है कोच्चि बंदरगाह, जो कि सबसे प्राकृतिक बंदरगाह है। पूछता है कि भारत में कौन सा ऐसा बंदरगाह है जो कि प्राकृतिक है, वो है कोच्चिन बंदरगाह। तमिलनाडु में तीन बंदरगाह है। तमिलनाडु में तीन है, एक चेन्नई बंदरगाह, एक एन्नोर बंदरगाह और एक तूतीकोरिन बंदरगाह। जो एन्नोर बंदरगाह है वह निजी क्षेत्र में आता है, मतलब वो प्राइवेट कंपनी ली है उसको प्राइवेट। और इसके बाद में आंध्रा में आते हैं तो आंध्रा में विशाखापट्टनम है। विशाखापट्टनम बंदरगाह है जो कि भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है। पूछता है क्वेश्चन कि भारत का सबसे बहरा गहरा बंदरगाह कौन सा है, विशाखापट्टनम है। उड़ीसा में पारादीप बंदरगाह है जो कि यहाँ से जापान के लिए लोहा निर्यात होता है। वेस्ट बंगाल में, पश्चिम बंगाल में है कोलकाता बंदरगाह, जिसको हल्दिया बंदरगाह भी कहते हैं, और इसका नाम चेंज करके श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंदरगाह कर दिया गया है।
और पोर्ट ब्लेयर में एक है अंडमान निकोबार बंदरगाह, पोर्ट ब्लेयर में अंडमान निकोबार बंदरगाह। अब देख लेते हैं जल मार्ग। तो नेशनल वाटरवे नंबर वन जिसकी लंबाई है 1620 किलोमीटर, यह इलाहाबाद से हल्दिया तक है, जिसमें गंगा नदी और आगे पश्चिम बंगाल में जो है हुगली तक जाता है। नेशनल वाटरवे नंबर दो, जो कि नेशनल वाटरवे नंबर दो है, आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर इसकी लंबाई है और सदिया से धुबरी तक है। यह कहाँ से कहाँ तक? तो सदिया से धुबरी तक। और नेशनल वाटरवे नंबर तीन है दो सौ पाँच किलोमीटर, जो कि कोल्लम से कोट्टायम, कोल्लम से कोट्टायम तक है, नेशनल वाटरवे नंबर तीन। यह जो है जलमार्ग बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसमें N T P C, group D और ए एल पी तीनों में क्वेश्चन हमेशा पूछा था। अभी जो पिछली बार हुए थे इसमें सब में पूछा हुआ है। अब चलते हैं आगे, कुछ राज्य के कुछ चुनिंदे सिटी हैं उसके कुछ उपनाम हैं। जैसे भारत का मसालों का बगीचा किसे कहते हैं? तो केरल को कहते हैं। भारत का पेरिस किसको कहते हैं? जयपुर को। दक्षिण की रानी कौन है? पुणे। भारत का स्विट्जरलैंड कौन है? कश्मीर। नवाबों का नगर लखनऊ। दक्षिण की गंगा गोदावरी और दक्षिण भारत की गंगा कावेरी। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि दक्षिण की गंगा गोदावरी को कहते हैं और दक्षिण भारत की गंगा कहते हैं कावेरी को। अरब की रानी कौन है? कोच्चि। राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा है कानपुर में। फूलों की नगरी श्रीनगर। स्वर्ण मंदिर का शहर अमृतसर। गुलाबी शहर जयपुर। भारत का दिल क्या है? दिल्ली। मसालों का शहर है कोलकाता और डायमंड हार्बर है कोलकाता। इस तरह से हम लोगों ने स्टैटिक जीके के कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक उठाए जहां से क्वेश्चन हर एक एग्जाम में पूछता ही है। इसी तरह कुछ सब्जेक्ट वाइज ला देंगे और आगे सीरीज में। ठीक है, ऐसे चलते हैं। जय हिंद।